हेलो दोस्तों, नमस्ते। Saroj Ki Kitchen में आपका स्वागत है। आज मेरी किचन में बन रही है आंवले की बहुत ही गुणकारी रेसिपी और हम इसे इस तरह से बनाएँगे कि आंवले के सारे पोषक तत्व इसी में रहेंगे। तो चलिए आंवले का छुंदा या चटनी कुछ भी कह सकते हैं। ये सभी बीमारियों की रामबाण औषधि है। यह रेसिपी झटपट बनकर तैयार हो जाती है। इसे हम बिना चीनी के बनाएँगे। एक बार बनाएँगे और साल भर तक खाएँगे। इसको रोज़ एक चम्मच आप खाएँ। ये इतनी चटपटी और टेस्टी है कि इसे रोटी, पराठा किसी के साथ भी खा सकते हैं। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमने आधा के जी ताज़ा आंवले लिए हैं। जब आप बाज़ार से आंवले लाएँ तो देख लें कि वो ताज़ा हैं, कोई काले धब्बे नहीं हों और गले सड़े भी नहीं हों, एकदम ताज़ा हो। और थोड़ा कोई कटा हो तो उसको चाकू से काट कर निकाल दें। ये ताज़ा होंगे तब ही इनका टेस्ट अच्छा आएगा। इन आंवलों को हमने भाप में पकाना है। इसके लिए हम एक भगोना लेंगे, इसमें दो तीन कप पानी लेंगे और पानी को उबाल आने तक गर्म करेंगे। इसको ढककर पकाएँगे, जिससे पानी में जल्दी उबाल आ जाएगा। पानी में उबाल आ गया है। अब एक छलनी लेंगे, उसे भगोने पर रखेंगे और इसके ऊपर हमारे आंवलों को रखेंगे। एक एक करके सारे आंवले रख देंगे। हमने सभी आंवलों को रख दिया है और इन्हें ढक देते हैं और पाँच मिनट तक पकने देंगे। हमारे आंवलों को पाँच मिनट हो गई हैं, इनका कलर भी चेंज हो गया है। अब छलनी को हटा लेंगे। ये बहुत गर्म है, इसलिए इसे किसी चीज़ से पकड़कर हटाएँगे। हमने आंवलों को ज़्यादा नहीं उबाला है, केवल आंवलों के ऊपर हल्की सी सलवट आई है, इतना ही उबाला है। अब छलनी को हटा लेंगे और नीचे छलनी में ही आंवलों को ठंडा होने देंगे। इनको हमने ज़्यादा नहीं पकाया है, पूरी तरह से पके नहीं है, ये टाइट है। अब ये हमारे आंवले ठंडे हो गए हैं। अब इनको हम छोटे वाले ग्रेटर से ग्रेट करेंगे। आप चाहें तो मीडियम साइज़ वाले से भी ग्रेट कर सकते हैं। इनको ऐसे ही ग्रेट करना है। आप देखिए, हमने एक Amla ग्रेट कर लिया है। इसकी गुठली इस तरह से निकल गई है।
इसको हटा देंगे और इसी तरह से और आंवले को लेंगे और ग्रेट करेंगे और इसी तरह से सारी गुठलियाँ हटा देंगे। हमने सभी को कद्दूकस कर लिया है। आंवलों में डालने के लिए पाँच छः इलायची लेंगे। इनको दरदरा सा कूटेंगे। कूट कर इसका छिलका हटा लेंगे। छिलका हटाकर अंदर वाले पीस के हल्के हल्के से दरदरा कूट लेंगे और कूट कर इसको साइड में रख लेंगे। हमने इनको कूट कर रख लिया है। अब एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई स्टील की या नॉन स्टिक होनी चाहिए। इसके लिए पीतल की, लोहे की और एल्युमिनियम की कढ़ाई नहीं लेनी चाहिए। हमने नॉन स्टिक कढ़ाई ली है और इसमें एक चम्मच घी डालेंगे और गरम करेंगे। अब इसमें कसा हुआ आंवला डालेंगे और इसे चलाते हुए लो फ्लेम पर पकाएँगे। इनको वैसे तो हमने भाप में पकाया है, इनमें पानी नहीं है, फिर भी हल्का सा पानी होगा तो इस तरह से पकाने से वो पानी भी जल जाएगा। आंवलों को इसी तरह से चलाते हुए एक दो मिनट के लिए पका लिया है। इनका सारा पानी सूख गया है। अब इसमें हम गुड़ डालेंगे। जितने आंवले थे उतना ही हम इसमें गुड़ डालेंगे। गुड़ साफ़ होना चाहिए। हमने इनको थोड़ा दरदरा कूट लिया है और ये गर्म होने पर पिघल जाएगा। हमने 500 ग्राम आंवले लिए थे तो गुड़ भी 500 ग्राम ही लिया है। और गुड़ को आंवले में डालने से पहले से चेक कर लिया था कि इसमें कोई कचरा वगैरह तो नहीं है। इसको साफ़ करके डाला है। गैस का फ्लेम लो रखेंगे। इसे ऐसे ही चलाते हुए पकाएँगे। इसको तले तक चलाते रहेंगे, नहीं तो हमारा बैटर कढ़ाई में चिपक सकता है। सर्दियों में आंवले बाज़ार में खूब अच्छे मिल जाते हैं। आप आंवले से काफ़ी चीज़ें बना सकते हैं, जैसे आंवला कैंडी, आंवला अचार, आंवले का मुरब्बा, आंवले की सब्ज़ी, इन सभी को आप बनाकर पूरे साल खा सकते हो। हमारा गुड़ पिघल गया है। इसे पकते हुए पाँच मिनट हो गई हैं। और देखिए, हमने इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं डाला था और गुड़ और आंवले ने मिलकर पानी छोड़ दिया है। अब इसमें डालेंगे कुछ मसाले। एक चम्मच दरदरी कुटी हुई काली मिर्ची। काली मिर्च बिल्कुल ताज़ा कूट कर डाल रहे हैं। आप भी ताज़ा कूट कर ही डालें, इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब डालेंगे ताज़ा कुटी हुई इलायची। ताज़ा इलायची की खुशबू बहुत अच्छी आती है। और अब डालेंगे एक से डेढ़ इंच अदरक ग्रेट की हुई और इसे चलाते हुए पकाएँगे। जब तक ये गाढ़ी नहीं हो जाती तब तक चलाते रहेंगे और गैस का फ्लेम लो रखेंगे। इसे तेज़ बिल्कुल भी नहीं करेंगे, नहीं तो हमारी नीचे से चिपक सकती है।
अब इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच काला नमक और इसे मिक्स करेंगे। इसे इसी तरह से चलाते हुए पकाएँगे और इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। यह हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है और हमारे छुंदा में भी अच्छा सा कलर आएगा। साथ ही डालेंगे आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर इसको चटपटा बनाने के लिए और इसे इसी तरह से पकाएँगे। इसे पकते हुए काफ़ी देर हो गई है। अब डालेंगे इसमें आधा छोटी चम्मच गरम मसाला और मसालों को अच्छे से मिक्स करेंगे और एक से दो मिनट तक पकने देंगे। एक से दो मिनट हो गई हैं, हमारा छुंदा पक गया है। आप देख रहे हैं छुंदा को पलटे से नीचे पटक रहे हैं तो वो नीचे नहीं गिर रहा है, तो हमारा छुंदा तैयार हो गया है। इससे ज़्यादा गाढ़ा नहीं करेंगे। अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और गैस से नीचे उतार लेंगे। इसे पलटे से ऐसे ही एक दो मिनट के चल, लिए चलाएँगे क्योंकि हमारी कढ़ाई गर्म है तो उसमें चिपक सकता है, इसलिए इसको चारों तरफ चलाते हुए रहेंगे। और अब इसमें डालेंगे दो नींबू का रस। हमने पहले ही नींबुओं को निचोड़ लिया था और बाउल में रख लिया है। अब उसको इसमें डाल देंगे। आप नींबू के रस की जगह वाइट विनेगर भी डाल सकते हैं और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब एक पैन लेंगे, उसको गैस पर रख कर गरम करेंगे और उसमें खरबूजे के बीज दो चम्मच डालेंगे और इसको हल्का सा ड्राई रोस्ट करेंगे। ये जल्दी ही रोस्ट हो जाएँगे। आप देखिए हमारे खरबूजे के बीज रोस्ट हो गए हैं। अब इन्हें हमारे छुंदे में डाल देंगे। इनकी वजह से हमारे चुंदे में क्रंचीनेस आएगी और ये और भी ज़्यादा टेस्टी बन जाएगा। अब इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। यह सेहत के लिए काफ़ी अच्छा होता है। ये शुगर फ्री है। ये बीपी आँखों के लिए, बालों के लिए और पेट के लिए फ़ायदेमंद होता है। इसे हमने चटपटा बनाया है। रोज़ एक चम्मच खाइए। ये ठंडा हो जाए जब इसे एयर टाइट डब्बे में भर कर रख दीजिए। ये साल भर तक ख़राब नहीं होगा। और इसे रोटी के साथ, पराठे के साथ, किसी के साथ भी आप खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे बच्चों को भी आप रोटी पराठे के साथ दे सकते हो, वो चाव से खाएँगे। आप भी बनाइए और मुझे कमेंट्स करके बताइए मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी। और मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।